त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर 6 सेंटीमीटर, बी सी बराबर 8 सेंटीमीटर, कोण बी बराबर 90 डिग्री है। त्रिभुज के अंतःवृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ए विकल्प है 2 सेंटीमीटर, बी 3 सेंटीमीटर, सी 4 सेंटीमीटर और डी विकल्प है 4.5 सेंटीमीटर। तो हम त्रिभुज बनाते हैं, एक समकोण त्रिभुज हमने बनाया ए बी सी, जिसमें बी सी हमारी है 8 सेंटीमीटर, कोण बी समकोण है और ए बी 6 सेंटीमीटर के बराबर है, जैसा हमें प्रश्न में दिया गया है। और हमें अंतः जो जो त्रिभुज का अंतःवृत्त है उसकी त्रिज्या को ज्ञात करना है। तो क्योंकि यहाँ हमें ए बी और बी सी ज्ञात है, त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, तो त्रिभुज ए बी सी में कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर पाइथागोरस प्रमेय से होता है। तो हमने ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square रखा। तो यहाँ ए सी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि ए बी छः मिला है, छः सेंटीमीटर, बी सी आठ सेंटीमीटर हमें प्राप्त है, तो ए सी स्क्वायर बराबर हो गया छः स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर अर्थात छत्तीस प्लस चौंसठ बराबर सौ। तो ए सी का मान हो गया अंडर रूट सौ अर्थात दस सेंटीमीटर के बराबर। हमने कर्ण प्राप्त कर लिया त्रिभुज का। त्रिभुज का कर्ण ए सी छह ए सी दस सेंटीमीटर के बराबर है। अब हम यहाँ देखते हैं कि जो अंतःवृत्त हमने बनाया है उसको बनाने के लिए हमको क्या करना होता है, हमें त्रिभुज के कोणों को समद्विभाजित करना होता है और समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलते हैं उससे हमें एक भुजा की दूरी लेके एक वृत्त खींचना होता है। मान लिया जो अंतःवृत्त है उसका जो केंद्र है, अंतः केंद्र, वो O है तथा अंतःवृत्त की त्रिज्या R है। तो अब हमें यहाँ त्रिभुज ए बी सी जो त्रिभुज है उसका यदि हम क्षेत्रफल देखें तो वो ओ ए बी त्रिभुज का क्षेत्रफल, ओ बी सी के त्रिभुज के क्षेत्रफल और ओ ए सी त्रिभुज के क्षेत्रफल के तीन त्रिभुजों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। तो हमने क्या किया, क्योंकि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल किसके बराबर है, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ओ सी ए का क्षेत्रफल के बराबर है। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल हम जानते हैं एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई के बराबर होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई के बराबर होता है। तो इसलिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल हो गया एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई, ऊंचाई है ए बी और आधार है बी सी, तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल हो गया एक बटा दो ए बी इंटू बी सी। इसी प्रकार ओ ए बी त्रिभुज का क्षेत्रफल ओ ए ओ ए बी के त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए आधार हो गया ए बी और ऊंचाई त्रिभुज की हो गई ये वाली, जो कि आर के बराबर है। तो आर इंटू एक बटा दो ए बी इंटू आर त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल हो गया। इसी प्रकार त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल क्या हो गया? त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल आधार है बी सी, आर ऊंचाई है, तो एक बटा दो बी सी इंटू आर और त्रिभुज ओ सी ए का क्षेत्रफल, ओ सी ए का क्षेत्रफल क्या हो गया? आधार हो गया ए सी, ऊंचाई हो गई आर, तो ये हो गया एक बटा दो ए सी इंटू आर. एक बटा दो स्पष्ट है, दोनों पक्षों में है, कॉमन लेके कट जाएगा। तो हम क्या प्राप्त करते हैं? A B into B C, A B हमारे को दिया गया है छः है, बी सी आठ है, तो लेफ्ट हैंड साइड में हम प्राप्त करते हैं छः इंटू आठ बराबर हो गया ए बी का मान हमने रख दिया छः, आर हमने ऐसा कैसा लिख लिया, बी सी, बी सी हमारा आठ है, आठ, आठ सेंटीमीटर है, बी सी के स्थान पर हमने आठ लिख लिया इंटू आर प्लस करके ए सी हम ज्ञात कर चुके हैं दस है, तो तीसरा पद हमारा हो गया दस इंटू आर. इस प्रकार हमने एक समीकरण प्राप्त कर लिया। अब यहाँ हमें आर का मान ज्ञात करना है, तो ये मान हो गया अड़तालीस बराबर चौबीस आर, इसलिए आर का मान हो गया अड़तालीस बटा चौबीस अर्थात दो सेंटीमीटर। तो यहाँ हमारा जो हमने प्राप्त कर लिया अंतःवृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर है, अर्थात हमारा विकल्प ए सही है दो सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमने प्रश्न को हल कर लिया। अंतःवृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर है, अतः विकल्प ए सही है। एबीसी एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है जिसमें कोण बी बराबर नब्बे डिग्री है।
भुजाओं AC और AB पर समरूप त्रिभुज ACD और ABE बनाए जाते हैं। त्रिभुज ABE तथा ACD के क्षेत्रफलों में अनुपात क्या है? चार विकल्प हैं। ए विकल्प है एक अनुपात अंडर रूट दो, बी विकल्प है एक अनुपात अंडर रूट तीन, सी है एक अनुपात दो और डी है एक अनुपात चार। तो यहाँ हम ABC एक त्रिभुज बनाते हैं जिसमें कोण बी समकोण है और हमने, क्योंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज है प्रश्नानुसार, तो AB और BC बराबर हैं, प्रत्येक का माप x इकाई है। हमने अब AC भुजा के बराबर हमने एक भुजा खींची AD, ताकि AD लंबवत है AC पर, क्योंकि हमें समकोण त्रिभुज का समरूप त्रिभुज बनाना है, और हमने ADC त्रिभुज का निर्माण किया। इसी प्रकार हमने A पर लंबवत एक रेखा खींची AE, ताकि AE बराबर है AB के, और हमने ABE एक समकोण त्रिभुज का निर्माण किया जो कि समरूप है त्रिभुज ABC के। अब हम देखते हैं कि समकोण त्रिभुज ABC में क्योंकि AB और BC बराबर हैं, प्रत्येक को हमने x इकाई मान लिया है, तो इसलिए AC स्क्वायर बराबर हो गया x square plus x square. Pythagoras के प्रमेय से कर्ण का स्क्वायर लंब का स्क्वायर प्लस आधार के स्क्वायर के बराबर होता है, इसलिए AC स्क्वायर बराबर हो गया x square plus x square अर्थात टू एक्स स्क्वायर। तो AC हो गया अंडर रूट दो एक्स के बराबर। अब दिया गया है कि त्रिभुज ABE और त्रिभुज ACD समरूप हैं। ABE और ACD ये दिया गया है कि ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं, इसलिए दोनों के क्षेत्रफलों में अनुपात क्या होगा? Area of triangle ABE बटे एरिया ऑफ ट्रायंगल ACD बराबर हो गया उनकी भुजाओं के वर्गों का अनुपात, अर्थात AB स्क्वायर बटा AC स्क्वायर। अब यहां हम देखते हैं कि AB जो है वो x के बराबर है और AC जो है वो अंडर रूट दो एक्स के बराबर है। तो हमने यहाँ AB और AC का मान रख दिया, तो क्षेत्रफलों में अनुपात हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे अंडर रूट दो एक्स का होल स्क्वायर, अर्थात ये मान हो गया एक बटे दो के बराबर, क्योंकि एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, अर्थात ये मान एक बटा दो आ गया। तो क्षेत्रफलों में अनुपात एक अनुपात दो, अर्थात हमारा यहाँ विकल्प सी विकल्प सही है। तो त्रिभुज ABE का क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल एक अनुपात दो है। हमारा यहाँ विकल्प सी सही विकल्प है। चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है। यदि स्पर्श रेखा PQ बराबर 10 सेंटीमीटर तथा BQ बराबर 5 सेंटीमीटर हो तो जीवा AB की लंबाई होगी A 10 centimetre, B 13 centimetre, C 15 centimetre और D 18 centimetre. तो यहाँ चित्र में हम देखते हैं कि AB वृत्त की जीवा है, ABQ एक छेदक रेखा है, PQ जो है वो बिंदु P पर वृत्त की एक स्पर्श रेखा है। तो हम जानते हैं कि AQ into BQ बराबर Q PQ square होता है। AQ into BQ PQ square के बराबर होता है। तो क्योंकि AQ जो है वो AB plus BQ के बराबर है, इसलिए हमने AQ को लिख दिया AB plus BQ और AB plus BQ into BQ बराबर हो गया PQ square. अब क्योंकि BQ हमें प्रश्न में दिया गया है 5 सेंटीमीटर है, हम BQ का मान 5 सेंटीमीटर लिख देते हैं। PQ हमें 10 सेंटीमीटर दिया गया है, हम PQ का मान 10 सेंटीमीटर लिख देते हैं। तो हम क्या प्राप्त करते हैं? हम प्राप्त करते हैं AB plus पाँच इंटू पाँच बराबर है 10 का स्क्वायर, अर्थात AB plus पाँच हो गया सौ बटे पाँच के बराबर, अर्थात 20 के बराबर। तो AB हो गया 20 माइनस पाँच अर्थात 15 सेंटीमीटर। तो हमें क्या ज्ञात करना है? हमें यहाँ जीवा AB की लंबाई ज्ञात करनी है। जीवा AB की लंबाई हमने प्राप्त कर ली, AB बराबर 15 सेंटीमीटर है, अर्थात यहाँ विकल्प हमारा सी विकल्प सही है। सी विकल्प हमारा क्या है? 15 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमने AQ into BQ बराबर PQ square के सूत्र के प्रयोग से जीवा की लंबाई प्राप्त कर ली, जीवा AB बराबर 15 सेंटीमीटर।